तो दोस्तों मुझे लगता है कंपैरिजन तो जरूर बनता था because Michael Krizo बंदा बहुत तगड़ा है, जैसे कि उन्होंने प्रो कार्ड के लिए खेला एंड पहला अटेम्प्ट में प्रो कार्ड लिया, उसके बाद पहला अटेम्प्ट में प्रो शो जीता एंड ओलंपिया के लिए क्वालिफाई हो चुके हैं। एंड दोस्तों ये वाला फोटो देखो, मुझे लगता है काफी हद तक वो कंपेयर करते हैं big Ramy से एंड उनको टक्कर देते हैं। And he is just 31 years, तो मुझे लगता है कि 35 के बाद और ज्यादा मसल मैच्योरिटी उनकी बढ़ेगी एंड बहुत तगड़ा कंपैरिजन देखने जरूर मिलेगा उनके और big Ramy के बीच में। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज, अगर आपने वीडियो स्टार्ट कर ही दी है तो डेफिनेटली आपको वीडियो को लाइक कर देना, उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना बिकॉज आपको मेरे चैनल पे कंट्रोवर्सी कभी देखने नहीं मिलेगा। अगर ऐसा होता है देन आप मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब जरूर कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट गाइस, तो ये कंपैरिजन हम कुछ अलग टाइप से करने वाले हैं। स्टेज वाले फोटो हम नहीं लेंगे because big Ramy ने लास्ट 2021 में कंप्लीट किया था एंड अभी उन्होंने बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट किया है। तो दोस्तों अभी हम कंप्लीट करने वाले हैं उन दोनों के रिसेंट जो फिजिक अपडेट उन्होंने दिए थे instagram पे। तो first of all guys, double bicep का पोज आता है ये एंड गाइस लेग्स का कंपैरिजन बाद में करेंगे, सबसे पहले आप ये देख लेना। तो दोस्तों आप डबल बाइसेप का पोज देख रहे हो दोनों एथलीट का एंड जैसे कि big Ramy भी तगड़े दिख रहे हैं यहाँ पर एंड Michael Krizo की जो हार्डनेस है तो नेक्स्ट लेवल जा रही है। बट स्टिल गाइस जो big Ramy का फ्रेम है उनके फ्रेम को उनका लैट्स बहुत ज्यादा इल्यूजन क्रिएट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो जजेस अट्रैक्ट होंगे वो big Ramy के फिजिक्स से होंगे बिकॉज उनके लैट्स बहुत ही ज्यादा वाइड आते हैं। साथ ही साथ पीकी बाइसेप एंड, uh, यहाँ पर Michael Krizo की बाइसेप भी बहुत पीकी दिखते हैं and overall genetic bless bicep है, लैट्स भी ठीक ठाक है। मुझे लगता है आने वाले साल में और ज्यादा विड्थ बढ़ाएंगे उसमें। और दोस्तों यहाँ पर जो चेस्ट आती है वो पूरी फ्लैट हो जाती है Michael Krizo की एंड big Ramy की चेस्ट यहाँ पर फुलर दिखती है जब वो डबल बाइसेप की पोज हिट करते हैं। तो दोस्तों ओवरऑल जो इल्यूजन क्रिएट करते हैं एंड, uh, मिड सेक्शन को कंट्रोल करते हुए पोज को हिट करते हैं, मुझे लगता है big Ramy हिट करते हैं एंड Michael Krizo का यहाँ पर मिड सेक्शन पूरा फ्लैट हो जाता है। तो डेफिनेटली जजेस ये पोज Olympia में भी big Ramy को देंगे, uh, जिस कदर तक उनका जो इल्यूजन क्रिएट होता है अपने लैट्स की वजह से। तो जो लोग कहते थे कि Michael Krizo इस साल Olympia जीत सकते हैं या फिर big Ramy जैसे एथलीट को टक्कर दे सकते हैं, तो उन लोगों के लिए मैं एक फोटो लेके आया हूं यहाँ पर एंड डायरेक्टली मैं वो बैक डबल बाइसेप का यहाँ पर कंपैरिजन करूंगा दोनों एथलीट को। तो दोस्तों मुझे लगता है कि ये फोटो देख के ही आपका कंफ्यूजन दूर होगा होगा बिकॉज आप देख सकते हो कितने ज्यादा डेंस ग्लूट्स एंड हैमस्ट्रिंग्स आते हैं big Ramy के, कितना ज्यादा मसल मास कैरी करते हो अपने लोअर बॉडी में। एंड साथ ही साथ यहाँ पर Michael Krizo की जो बॉडी है वो बहुत ज्यादा अच्छी है lower body, but big Ramy के सामने वो पूरे फ्लैट हो जाता है यहाँ पर बिकॉज बहुत ज्यादा मसल मास ऐड करने की जरूरत है उनको ग्लूट्स एंड हैमस्ट्रिंग में अगर उनको कंपेयर करना है big Ramy के साथ। एंड जैसे कि big Ramy की जो लोअर बैक है वो जेनेटिकली गिफ्टेड नहीं है, उसमें मास ही नहीं है उनके लोअर बैक में। एंड जो Michael Krizo के बैक है वो लोअर बैक बहुत अच्छा डेवलप है, बट स्टिल उनके बैक की विड्थ उतनी अच्छी नहीं है एंड कह सकते हैं कि मैच्योर मसल अभी उनके बैक में नहीं है। स्टिल वो काम कर सकते हैं अपने बैक पे बिकॉज उनके बैक तो जेनेटिकली गिफ्टेड है, स्ट्रांग है। तो आने वाले टाइम में वो big Ramy के साथ कंपेयर जरूर कर सकते हैं, कंपीट जरूर कर सकते हैं। बट गाइस जिन लोगों को डाउट है कि Michael Krizo ये पोज में जीत सकते हैं तो आप लोअर बॉडी देख लेना और आप लोग ही डिसाइड कर देना मुझे comment सेक्शन में आप बता देना कि कौन से एथलीट के लोअर बॉडी स्ट्रांग है और ये पोज किस एथलीट के फेवर में जाना चाहिए। तो दोस्तों सेकंड पोज आता है फ्रंट लैट स्प्रेड का। एंड दोस्तों बॉडी बिल्डिंग हो या फिर मेंस फिजिक हो, क्लासिक फिजिक हो, X frame plays important role. तो दोस्तों कह सकते हो आप कि big Ramy अभी 147 केजी पे चल रहे हैं एंड जो Michael Krizo का स्टेज वेट होता है वो 132, 132 और 134 ऐसा वैरी होता रहता है। बट स्टिल जो उनकी वेस्ट होती है वो उनके कंट्रोल में नहीं है बिकॉज इसकी वजह से उनका जो एक्स फ्रेम है वो बिगड़ जाता है Michael Krizo का एंड एक्स फ्रेम छोटा लगता है या फिर कह सकते हो आप उनकी वेस्ट वाइड दिखती है। यहाँ पर कह सकते हैं कि उनकी शोल्डर की विड्थ अभी उतनी ज्यादा डेवलप नहीं है, बट स्टिल जो big Ramy ने अपने शोल्डर वाइड किया, अपने फ्रेम पे काम किया है एंड उन्होंने अपनी वेस्ट को कंट्रोल रखा है यहाँ पर एंड एक बहुत अच्छा इल्यूजन क्रिएट होता है। तो उनके लैट्स तो सबसे बड़े आते ही है एंड मिड सेक्शन में कंट्रोल करने में वो कामयाब होते हैं यहाँ पर। एंड उनकी वेस्ट की जो उनकी जो साइज है नैरो वेस्ट वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर खूबसूरत लगती है एंड जो शोल्डर का सेपरेशन है गाइस उनका वो कहीं और ही लेवल पे जाता है। तो डेफिनेटली ये पोज जाता है big Ramy के पास बिकॉज उनके लोअर बॉडी में भी वो इल्यूजन क्रिएट करते हैं एंड उनके लैट्स और ज़्यादा निकल करके आते हैं एंड उनकी वेस्ट छोटी लगती है। तो ओवरऑल मुझे लगता है कि जो बॉडी बिल्डिंग जजिंग क्राइटेरिया में बैठते हैं वो big Ramy बैठते हैं, यहाँ पर जो प्रायोरिटी जाएगा वो big Ramy के फेवर में जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मेंस ओपन बॉडी बिल्डिंग का जजिंग क्राइटेरिया देखा जाए 2021 तक, देन मुझे लगता है ईयर टू ईयर ये जो क्राइटेरिया है जजिंग का वो प्रायोरिटी साइज को जा रहा है। यानी यहाँ पर big Ramy बहुत प्लस पॉइंट में है बिकॉज लगभग दोनों के स्टेज वेट में टेन टू ट्वेल्व के जी का फर्क है। एंड जैसे कि आप ये साइड पोस्ट देख सकते हो साइड चेस्ट का, एंड जो हार्डनेस आता है वो Michael Krizo के फिजिक में बहुत अच्छा आता है, बट दोनों की फिजिक लैकिंग करते हैं क्रिस्पीनेस लाने में, एक जो पील्ड कंडीशन है वो लाने में दोनों की फिजिक लैक करती है। तो मुझे लगता है दोनों एथलीट को काम करना चाहिए, ओनली साइज मैटर नहीं करता बिकॉज कंडीशन को भी आपको फोकस करना होता है। बट जो चेस्ट और अच्छी तरीके से पॉपअप होके आती है अपर चेस्ट के साथ साथ लोअर चेस्ट के साथ, ओवरऑल जो चेस्ट का अच्छा कॉम्बो है मुझे लगता है big Ramy यहाँ पर बहुत ज्यादा आगे है Michael Krizo के। तो दोस्तों ऐसा नहीं कर रहा है कि मैं Michael Krizo को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, आने वाले साल में और ज्यादा मेहनत करेंगे देन डेफिनेटली वो big Ramy को टक्कर दे सकते हैं या फिर उनको हरा भी सकते हैं वो Olympia में। टाइम के साथ साथ कुछ भी हो सकता है, बट स्टिल जो इल्यूजन क्रिएट होता है चेस्ट का मुझे लगता है big Ramy यहाँ पर नेक्स्ट लेवल पर पोज हिट करे। साथ ही साथ उनके जो आर्म्स है वो स्मॉल दिखते हैं उनके, अगर हम चेस्ट से कंपेयर करें ओवरऑल बॉडी से कंपेयर करें, बट स्टिल ठीक ठाक पोज है उनका। एंड जो Michael Krizo के आर्म्स है यहाँ पर बहुत ज्यादा वाइड होते हैं एंड जो शोल्डर का सेपरेशन दिखता है चेस्ट के साथ, big Ramy यहाँ पर बहुत आगे चलते हैं एंड ये पोज उनके साथ जाना चाहिए।
दोस्तों now pose is back lat spread and इस पोज के लिए मैंने दोनों एथलीट के स्टेज फोटो सिलेक्ट किए हैं एंड देख सकते हो जो वाइड लैट्स आता है, लैट स्प्रेड आता है, वो big Ramy का आता है विद डिटेलिंग, उनका रियर डेल्ट आप देख सकते हो। एंड जो Michael Krizo का है रिसेंट फिजिक, अभी रिसेंट शो में उन्होंने कंप्लीट किया था, मुझे उनके बैक कंडीशन नहीं दिखी यहाँ पर, बट स्टिल उनके ग्लूट्स हैम्स ठीक ठाक आते हैं, बट जो big Ramy के ग्लूट्स एंड हैम्स आते हैं गाइस नेक्स्ट लेवल पे जाते हैं। तो दोस्तों डेफिनेटली उस पोज में मुझे लगता है जज कंफ्यूज नहीं होंगे, डायरेक्टली पोज जाता है big Ramy के पास। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों आप comment सेक्शन में बताना कि आप क्या चाहते हैं, कौन सा एथलीट इस पोज में जीते हैं कौन सा एथलीट डोमिनेट कर रहा है। लास्टली गाइज आप दोनों एथलीट का मोस्ट मस्कुलर वाला पोज देख लेना, जैसे कि Michael Krizo बहुत कंडीशन लग रहा है because वो शो में कंपीट करने वाले थे, दो दिन वाली फिजिक है उनकी, एंड big Ramy जैसे अभी सेवन वीक्स आउट है Olympia के लिए। तो दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल जो फिजिक में वाइडनेस दिखता है, फ्रेम जो जिसके वाइड है, मुझे लगता है big Ramy यहाँ पर बहुत आगे चल रहे हैं Michael Krizo से, बट क्रिजो के फिजिक में जो हार्डनेस दिख रहा है गाइस, मुझे लगता है बहुत अच्छा साइन है अगर उनके फ्यूचर पॉइंट ऑफ से बात करें। बट स्टिल जो शोल्डर्स है, शोल्डर की विड्थ है, मुझे लगता है big Ramy की ऑन पॉइंट है एंड बहुत ही स्ट्रांग है एंड बहुत ही आगे चल रहे हैं। जो अभी एथलीट कंप्लीट करने वाले उन एथलीट से वो बहुत ही आगे चल रहे वाले हैं एंड ये उनको आने वाले दो तीन साल तक बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है because genetically उनकी फ्रेम बहुत वाइड आती है। और अगर आप बात करेंगे मोस्ट मस्कुलर की, देन गाइस देख सकते हो कि इस पोज में मुकाबला किधर भी जा सकता है अगर अपर बॉडी की बात की जाए तो, because Michael Krizo की upper chest and shoulder separation अच्छा आता है, साथ ही साथ big Ramy की पोज भी अच्छी है, उनके ट्रैप्स भी बहुत अच्छे तरीके से निकल आते हैं। तो दोस्तों यही कंपैरिजन था एंड मैंने कुछ अलग तरीके से कंपैरिजन किया आज because मैंने उनके रिसेंट अपडेट उठा है दोनों एथलीट के। एंड दोस्तों आप लोग का क्या लगता है कि टॉप टेन में आएंगे Michael Krizo 2022 Olympia में, या फिर वो big Ramy को टक्कर दे सकते हैं? तो दोस्तों डेफिनेटली आपका जो थॉट है आप comment सेक्शन में जरूर बताना एंड कंपैरिजन में कुछ गलती हुई होगी गाइस देन डेफिनेटली आप comment सेक्शन में मुझे पॉइंट आउट जरूर कर देना। Don't forget to subscribe to my YouTube channel, ऐसे कंपैरिजन वीडियो आते रहेंगे एंड आपको मेरे चैनल पे कंट्रोवर्सी कभी दिखेगी नहीं। So thank you so much for watching it, love you all.